नमस्कार दोस्तों पेश कर रहा हूँ सफशद इस्तमाल की जाने वाली रिलेक्जिल ओइन्मेंट का रिब्यू तो जाहिर है इसके यूजेज भी आपको पता होना चाहिए इस वीड़े में आप देखेंगे इसके यूजेज इंडिकेशन तता फायदे रिलेक्जिल ओइन्मेंट टॉपिकल मसल रिलेक्षन्ट है और अनलजेसिक है मसल रिलेक्षन्ट मतलब मसल को रिलेक्स करने वाला और अनलजेसिक मतलब पेन कीलर या पेन रिलिवर रिलेक्जिल ओइंडमेंड का प्रोडॉक्शन किया है फ्रैंको इंडियन फार्मस्टिकल प्राइबेट लिमिटेंड ने आप देख सकते हैं यह ट्यूब ऐसी कोस्ट 66 रुपीजी इस सिर्फ बाहरी इस्तिमाल के लिए देखते हैं इसके यूजेस यह मसल स्पाजम के इलाज में उपएगे काल्प मसल या बैक्प मसल पर इलाज करना है तो इसका इस्तिमाल कर सकते हैं हुआ mann çalış Engineer olgin में मायल जिया रु स एक यह इंट्रेंट इनकोई परकार क क्यूंत उस्की रुकले करने में उपएगे लुंबे को फ्रोजर सोडर मुंतलब regression में अकड या कंदों में दर्द हो कंदों में स्पाजम हो तो इसका इस्तिमाल कर सकते हैं अर्थरेटिस हो जोएंड, हैंड और नी मतलब भुटनों का अर्थरेटिस हो तो इसका इस्तिमाल कर सकते हैं बुरसाइटिस टेंडिनाइटिस या स्पोर्ड इंजोरी या sport massage या low back pain का इलाज करने में कर गरे इतना ही नहीं H1 drug की इस्तिमाल करने के बाद अगर tendinitis हो मतलब tender में rupture, tender में inflammation, tender में breakage हो तो इसका इस्तिमाल करना चाहिए बहुत सारे H1 drug market में है तो उसके करन tendinitis होता है यह अपने पास रखना चाहिए, हर घर में होना चाहिए अगर आपको यह वीडियो पसंद है तो like करे, share करे, comment करे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद